आज मैं आप लोगों से खीर बनाने की ऐसी टेक्निक शेयर करूँगी जिससे आप आधे घंटे के अंदर एकदम रबड़ीदार खीर तैयार कर लेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। ये एक मुट्ठी चावल मैंने धो के ले लिया था। कुकर में एक से डेढ़ गिलास दूध है, एक गिलास के करीब पानी है। इसमें डालकर मैंने इसे प्रेशर कर दिया है। एक सीटी आएगी, उसके बाद कम से कम दो प्रेशर और देंगे, उसके बाद इसे खोल लेंगे। इधर दूसरे भगोने में दूध, बाकी जो दूध आपको खीर में डालना है उसे औंटने के लिए छोड़ देंगे, जिससे तब तक दूध गाढ़ा हो जाए। जब ये खीर देखिए कुकर खुला मेरा, मैंने इस मथनी से इसे मथ दिया है। थोड़ा सा मथ देंगे तो इससे चावल आसानी से और अच्छे से गल जाएंगे, उसमें मिक्स हो जाएंगे। पक तो गया ही कुकर में, लेकिन मिक्स हो जाएगा वो उसमें। फिर उसके बाद ये देखिए जो आटा के मैंने दूध रखा था वो सारा दूध मैंने इसमें मिक्स कर दिया है। अब इसके बाद हार्डली पाँच से दस मिनट के अंदर ये खीर प्रॉपरली तैयार हो जाएगी। थोड़ी सी किशमिश है, मैंने धो कर लिया है, काजू है और मखाना है, ये मैंने काट लिया है। थोड़ा नारियल का बुरादा था मैंने, वो भी डाल दिया इसमें। ये सब कुछ मैं इसमें डालकर थोड़ी देर के लिए पकने दूँगी। ये देख रहे हैं आप, ये सब सारे ड्राई फ्रूट्स मैंने इसमें डाल दिए। आप इसमें और भी ड्राई फ्रूट्स चाहें तो ऐड कर सकते हैं। ये देखिए कितनी अच्छी रबड़ीदार खीर तैयार हो गई है। दस मिनट, हार्डली दस मिनट लगा है और ये इतनी बढ़िया लाजवाब गाढ़ी खीर तैयार हो गई है लगभग। थोड़ी सी कसर अभी और है। ये आप देख रहे हैं कितनी बढ़िया। ये बीच बीच में आप साइड से उसके खुरच के तैयार करते रहें। ये इलायची पाउडर मैंने डाल दिया यहाँ पर। हाफ़ टी स्पून मेरे पास इलायची पाउडर था, मैंने डाल दिया। ये मेज़रमेंट वाले कप से एक कप से थोड़ा कम मैंने शुगर ऐड की है इसमें। अगर आपके पास घर में इलायची पाउडर ना हो तो तीन से चार इलायची लेकर आप अपने चौका और बेलना पर थोड़ी सी शुगर डाल के अगर उसे रगड़ देंगे तो आपका पाउडर प्रॉपरली तैयार हो जाएगा। ये देखिए खीर मेरी तैयार है। अब आप सर्व कर सकते हैं। Thank you.